Hello everyone, welcome to Mahendras और All India Speed Test Discussion के सेशन में ST number 50 जो स्टेट की एसटी थी उसके क्वेश्चंस को एक बार हम लोग देख लेते हैं और देखते हैं उसके पॉसिबल और शॉर्टेस्ट सोल्यूशन क्या है। तो स्टार्ट करते हैं। 21 नंबर से हमारा ये स्टार्ट था और 21 नंबर क्वेश्चन जो था ये बिल्कुल एक फार्मूला बेस्ड है। अगर सभी को पता होगा कि अगर किसी वस्तु में हम बट्टा या फिर छूट डिस्काउंट की बात कर रहे हैं तो क्या लिखा है कि दो क्रमागत रूप से डिस्काउंट दिए गए हैं ए परसेंट और बी परसेंट के, तो वो सिंगल इक्विवेलेंट यानी कि एकल आ, किस वस्तु के के बराबर होगा, ठीक, सिंगल इक्विवेलेंट डिस्काउंट किसके बराबर होगा। तो भाई देखो इसमें क्या करना है, नेट परसेंट का फार्मूला आपको पता होगा, बिल्कुल वही फार्मूला में लगाना है, but net percent x plus y plus x y upon hundred होता है। लेकिन जब भी हम बात करते हैं डिस्काउंट की, ठीक है, सक्सेसिव डिस्काउंट की, तो हमारा फार्मूला बनता है a plus b minus a b upon hundred, यहाँ पर माइनस वाला फॉर्म आता है, ठीक। बस यही कंफ्यूजन होता है कि नेट परसेंट में सक्सेसिव इंक्रीज में और डिस्काउंट में, तो डिस्काउंट में ध्यान रखना यहाँ पर माइनस आएगा जब भी हम सक्सेसिव डिस्काउंट की बात करेंगे। अगला क्वेश्चन ये था, एक लड़का है उसको बोला गया 2 की पावर 5 और 9 की पावर 2 का मल्टीप्लाई करिए, ठीक है, लेकिन उसने क्या करा 2 5 9 2 25 92 लिख दिया। तो बताना है कि दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर ये 2 की पावर 5 और 9 की पावर 2 लिखा हुआ है। चलो तो क्या करना है, बस सॉल्व कर लेते हैं इसको। अगर हमें क्या करना है, हमें डिफरेंस निकालना है, अंतर निकालना है, तो 2 की पावर 5 मल्टीप्लाइड बाई 9 की पावर 2 और उसको माइनस करना है 2592 से। तो भाई देखिए 2 की पावर 5 तो 32 होता है और 9 का स्क्वायर करेंगे तो वो 81 होता है, माइनस 2592, ठीक। इसका अगर हम मल्टीप्लाई कर लें तो 81 टू ज़ा एक सौ बासठ का 2 हासिल कैरी कितना आ जाएगा, 16 आ जाएगा। 81 का 3 से मल्टीप्लाई करो, 3 वन जा 3, 3 एट जा 24 और उसमें 16 और ऐड कर दो। जब आप ऐड करोगे तो 2592 ये है, 2592 ये है, तो आंसर डिफरेंस हमारा आ जाएगा यहाँ से 0, ठीक है। तो इसका डिफरेंस 0 आएगा। ये पावर 5 और पावर 2 लिखा हुआ है वहां पर। अब क्या लिखा है अगला क्वेश्चन कि 10% का अगर रिडक्शन होता है, कमी होती है, तो क्या होता है, राहुल 400 रुपए में 16 किलोग्राम अधिक चीनी खरीदने लगता है, तो प्रति किलोग्राम घटा हुआ मूल्य मतलब बाद वाला मूल्य क्या था वो हमें बताना है। तो देखो प्रश्न में क्या दे रखा है, 10% की कमी, और हम जानते हैं कि 10% का जो फ्रैक्शनल वैल्यू है यानी कि भिन्नात्मक मान है वो 1/10 होता है।
ये है रुपए में कमी। तो जो बटे में लिखा है ना, इसको हम बोलते हैं P1, यानी कि पहले वाला मूल्य, और इसके अंश में जो लिखा है उसको हम बोलते हैं कमी या बढ़ोतरी। लेकिन क्वेश्चन के में क्या बोला है, आ रिडक्शन, दस प्रतिशत की कमी। तो जो ऊपर एक लिखा है, कोई भी नंबर लिखा हो, जरूरी नहीं वो एक हो, वहां पर तीन भी हो सकता है, पांच भी हो सकता है, ठीक है। तो ये तो है कमी। अगर दस में मैं एक की कमी करूंगा तो अब प्राइस मूल्य कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। अगर ऐसा हो जाएगा तो प्राइस यानी कि मूल्यों के अनुपात क्या होगा, पहले वाला टेन और दूसरा वाला नाइन। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन ये बोलता है कि वो 16 किलोग्राम अधिक खरीद रहा है 400 रुपए देने के बाद, तो घटा हुआ मूल्य बाद वाला मूल्य कितना है। तो एक चीज को बस ध्यान रखना है, प्राइस यानी कि कीमत समान खर्च पर, समान खर्च पर क्वांटिटी यानी कि मात्रा की व्युत्क्रम होती है, इनवर्स होती है, उल्टा। मतलब प्राइस बढ़ाओगे तो समान खर्च पे मात्रा कम होती जाएगी, प्राइस कम करोगे तो जितने रुपए आप पहले दे रहे हैं उतने अभी दोगे तो आपकी प्राइस कम होगा तो मात्रा बढ़ेगी, प्राइस बढ़ेगा तो मात्रा कम होती जाएगी। तो इस स्थिति में जो आपकी मात्राओं का जो अनुपात है अगर हम निकालें तो ये दोनों आपस में इंटरचेंज बदल जाएंगे, नौ अनुपात दस, और इस अनुपात से हमारा आंसर आएगा। कैसे, नौ से दस खरीदने लगा, इसका मतलब एक ज्यादा मिला, लेकिन क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन बोल रहा है सोलह किलोग्राम ज्यादा मिल रहा है भाई, तो एक का मान सोलह किलोग्राम के बराबर। हमें बताना क्या है, हमें घटा हुआ मूल्य बताना है। घटा हुआ मूल्य हम कब बता पाएंगे, जब आपको कुल खर्च पता हो कि कितने रुपए दिए जा रहे हैं और आपको कुल मात्रा पता हो कि कुल कितनी मात्रा दी जा रही है, तभी तो आएगा। तो कुल खर्च, कुल तो रुपए चार सौ दिए जा रहे हैं, ये बात तो कंफर्म हो गई कि चार सौ दिए जा रहे हैं, लेकिन कुल मात्रा कैसे निकालें? तो जब एक यूनिट सोलह किलोग्राम के बराबर है तो घटी वाली स्थिति में Q2 दस का मान निकाल लीजिए, कितना आ जाएगा, सोलह की दस से गुणा एक सौ साठ किलोग्राम। कहने का मतलब आप चार सौ रुपए देकर एक सौ साठ किलोग्राम वस्तु खरीद रहे हैं, तो क्या प्रति किलोग्राम मूल्य नहीं निकाला जा सकता? बिल्कुल आसानी से निकाल सकते हैं। P2 कितना होगा, चार सौ रुपए देकर हमें मिल रहा है एक सौ साठ, तो भाग कर दें आठ दूनी सोलह, आठ पंजे चालीस, तो ये बनेगा दो सही एक बटा दो प्रति किलोग्राम, और उसके हिसाब से हमारा ऑप्शन नंबर ए आंसर बन जाएगा। ये इसका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, ए और बी की मासिक आय का अनुपात दे रखा है, खर्च का अनुपात दे रखा है, दोनों की बचत वो अलग अलग है, तो बताना है कि मंथली इनकम बी की कितनी है। तो देखो इसके लिए क्या करना है, ए और बी थोड़ा सा नीचे लिख लें इसको, ए और बी, ठीक, इनकम यानी कि आय का जो अनुपात है वो छह अनुपात पांच है। एक्सपेंडिचर यानी खर्च, खर्च का अनुपात कितना बोल रहे हैं, चार अनुपात तीन, चार अनुपात तीन लगा दीजिए। और यहां पर इनकी बचत सेविंग भी लिख दीजिए। सेविंग कितनी है, ए के लिए सोलह सौ, बी के लिए अठारह सौ, ठीक है। अब क्या करना है, अब एक क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, ठीक। चार की पांच से गुणा करें और गुणा करने के बाद जो नंबर आए वो ए के ऊपर लिख दे, तो चार पंजे बीस। तीन की छह से गुणा करें और जो गुणा करने के बाद रिजल्ट आए अठारह वो बी के ऊपर लिख दीजिए। ऐसे ही चार की अठारह से गुणा अठारह चौक बहत्तर यहां लिखिए, तीन की सोलह से गुणा अड़तालीस सौ यहां लिख दीजिए। अब क्या होगा, इन दोनों का अंतर कितना आएगा, दो यूनिट, इन दोनों का अंतर कितना आएगा, चौबीस सौ। ये अंतर कर लिया, बस सीधे सीधे बोल देंगे दो का मान चौबीस सौ रुपए के बराबर, तो एक यूनिट का मान बारह सौ रुपए के बराबर। हमें बताना है क्या, बी की आय बतानी है, मतलब पांच यूनिट का मान बताना है, ठीक है। इनकम ऑफ बी, तो बी कितना हो जाएगा, वो तो पांच यूनिट है तो पांच से गुणा करना पड़ेगा, तो ये आ जाएगा आपका रुपए छह हजार और इस हिसाब से हमारा ऑप्शन नंबर डी आंसर इसका बनेगा। अगला प्रश्न, एक सर्किल जो है, एक वृत्त जो है के अंदर एक जो है वो बनाए, क्या बनाए, आयत बनाए, ठीक। हम्म तो वृत्त का क्षेत्रफल बताना है क्या होगा, ठीक, कुछ इस तरह से स्थिति होगी, ठीक। मान लिया आयत है, तो जब हम इसका विकर्ण खींचेंगे आयत का, तो जब इस आयत का विकर्ण खींचा जाएगा तो होगा क्या, वो विकर्ण वृत्त के व्यास के बराबर होगा। इसका मतलब हमें वृत्त का क्षेत्रफल बताना है, क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर होता है, मतलब हमें आर की जरूरत है। अगर हमारे पास व्यास मिल गया, यानी कि व्यास और त्रिज्या का दो गुना होता है, तो आर यानी त्रिज्या भी निकाल सकते हैं। तो पहला स्टेप क्या है, हमें वृत्त का वर्ग आयत का विकर्ण निकालना है। तो आयत की लंबाई चौड़ाई कितनी है, सोलह और बारह सेंटीमीटर, ठीक। तो हम क्या बोलेंगे, डायगोनल ऑफ रेक्टेंगल, आयत का जो विकर्ण है वो इस स्थिति में बराबर होगा डायमीटर ऑफ सर्किल।
डायमीटर ऑफ सर्किल, ठीक है। और ध्यान रखना इसी स्थिति में बराबर होगा जब उसके अंदर सर्कमस्क्राइब्ड दे रखा हुआ है, ठीक है, हर एक स्थिति में नहीं होगा, इस स्थिति में होगा। तो हम जानते हैं जो वर्ग का विकर्ण है वो under root L square plus B square होता है, ठीक। तो डायमीटर को ये क्या हो जाएगा, under root L square plus B square, तो 12 का स्क्वायर प्लस 16 का स्क्वायर बराबर डायमीटर, ठीक। डायमीटर मतलब सर्किल का डायमीटर। तो 12 का स्क्वायर 144, 16 का दो छप्पन, दोनों 400 हुए और 400 का वर्गमूल 20 हो गया। तो वर्ग का सर्किल का जो डायमीटर है व्यास वो आपका 20, ये भुजाएं किसमें सेंटीमीटर में सेंटीमीटर आ गया। तो त्रिज्या आर फॉर रेडियस कितनी होगी, त्रिज्या तो आधी होती है व्यास की, मतलब कि 10 सेंटीमीटर। अगर ये आ गया तो वर्ग वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, area of circle, pi R square, pi 10 का स्क्वायर, यानी कि हो जाएगा 100 पाई सेंटीमीटर स्क्वायर, और ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर लग जाएगा। अगला प्रश्न, एक बस जो है 45 किलोमीटर प्रति घंटा की दर से जा रही है चाल से, उसने एक ट्रक को पार किया जो कि 150 मीटर आगे था, हुँ? और सेम डायरेक्शन में है दोनों, 30 सेकंड का समय लगता है। तो बताना है स्पीड ट्रक की कितनी है। भाई हमें पता है दो ऑब्जेक्ट यानी दो वस्तुएं अगर समान दिशा में जाती हैं, गति करती हैं, तो वो सापेक्ष चाल यानी कि रिलेटिव स्पीड से चलती हैं, और सेम डायरेक्शन में समान दिशा में चाल को हम माइनस करते हैं, तो स्पीड ट्रक की मान लेते हैं। Let speed of truck equals to x kilometre per hour, ठीक। अब क्या बस इसको ओवरटेक करेगी, तो चाल, चाल तो हो जाएगी माइनस, चाल बराबर दूरी, दूरी उन दोनों के बीच की जितनी दूरी 150 बटे समय 30, चाल किलोमीटर प्रति घंटा में है, ये मीटर प्रति सेकंड लिखा है। हमें पता है मीटर प्रति सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटा में बदलने के लिए क्या करते हैं, अट्ठारह बटे पांच से गुणा, ठीक। तो 30 पांच बार, पांच से पांच बार कट गया, तो 45 इधर जाके माइनस हो जाएगा, x बराबर क्या आएगा 45 माइनस अट्ठारह, तो x बराबर कितना आ जाएगा 27 किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। और ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा आंसर यहां से बन जाएगा। अगला प्रश्न आयु संबंधी प्रश्न है। ए और बी हैं, उनकी आयु का अंतर 2 वर्ष का है, ठीक। तो ए की आयु को हम एक्स मान लेते हैं और बी की आयु को वाई मान लेते हैं।
तो क्या होगा, x और y दोनों का अंतर कितना हो जाएगा, दो वर्ष का। मतलब जो a है उसको मैंने x ले लिया है और b जो है उसको y ले लिया। अब क्या बोला है, a के जो फादर जो d हैं वो twice as old as A, A के दो गुने हैं, ठीक, A के पिता D की आयु A से दो गुनी है, ठीक, इसका मतलब D जो है वो 2x के बराबर होंगे। और आगे क्या लिखा है, B is twice as old as his sister C, जो B है वो अपनी बहन की आयु से दोगुना है, बड़ा है, मतलब B बड़ा है और C छोटा है, ठीक। तो क्या होगा भाई, B को तुमने Y लिया है, ठीक, तो C सॉरी सिस्टर की आयु कितनी होगी भाई, सिस्टर की आयु B की आधी होगी, है ना, यानी कि y अपॉन टू ये बन गया। जब B की आयु का आधा कर देंगे तो उसकी सिस्टर की आयु आ जाएगी। अब क्या लिखा है, D और C की आयु का अंतर दे रखा है, A की आयु बतानी है। D और C मतलब इन दोनों का अंतर two x minus y upon two बराबर कितना दे रखा है, चालीस वर्ष। इसको मल्टीप्लाई करिए, फोर एक्स माइनस वाई चालीस की दो से गुणा अस्सी। एक समीकरण ये है और एक समीकरण ये है। हमें बताना क्या है, हमें ए की आयु बतानी, मतलब x का मान निकालना है, तो x तो समीकरण में होना चाहिए। तो क्या करें, समीकरण एक और दो को माइनस कर दें। समीकरण एक में से समीकरण दो को माइनस किया जाए। जब माइनस करेंगे तो समीकरण दो के सारे चिन्ह बदल जाएंगे, ठीक। जब माइनस करेंगे, चलो इसको लिख लेते हैं, x माइनस वाई बराबर दो और ये बनेगा फोर एक्स माइनस वाई बराबर अस्सी। माइनस करने पर समीकरण दो के चिन्ह परिपाटी बदल जाएगी, तो ये हो जाएंगे कैंसिल, तो माइनस का थ्री एक्स बराबर कितना आ जाएगा, माइनस का अठहत्तर, तो x बराबर कितना आ जाएगा, छब्बीस वर्ष। तो ये क्या हो जाएगी हमारे पास, हमें एक ही आयु पूछी गई है, हाँ, तो एक ही आयु x के बराबर छब्बीस वर्ष, इसका उत्तर बिल्कुल सही बन जाएगा। अगला प्रश्न, एक व्यक्ति है उसके पास दो तरह की चीनी है, बारह रुपए प्रति किलोग्राम और नौ रुपए प्रति किलोग्राम, ठीक। उनने उसको मिलाया और ग्यारह रुपए प्रति किलोग्राम की दर से उसको बेच दिया और उसको जो लाभ है वो एक बटा आठ हो रहा है कुल इन्वेस्टमेंट पर, मतलब क्रय मूल्य पर कुल एक बटा आठ लाभ है। तो उसे किस अनुपात में मिलाया वो रेशियो बताना है, ठीक है। चलो देख लेते हैं। जैसे मान लेते हैं बारह प्रति किलोग्राम वाली जो मात्रा वो एक्स ले लेते हैं, ठीक, और नौ प्रति किलोग्राम वाली मात्रा जो वाई रही होगी, ठीक, क्योंकि हमें पता नहीं कितना, तो कोई वेरिएबल लगाना पड़ेगा, ठीक। तो बारह प्रति किलोग्राम के लिए जो मात्रा है वो हम एक्स ले लेते हैं और नौ प्रति किलोग्राम के लिए जो मात्रा है वो वाई ले लेते हैं, ठीक। तो भाई कुल विक्रय मूल्य कितना होगा, कुल विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य क्या होगा, दोनों को जोड़ दें और कुल मात्राओं के हिसाब से, ठीक। भाई ग्यारह रुपए प्रति दर से बेचा गया है उसको, इसका मतलब कुल विक्रय मूल्य जो है कुल विक्रय मूल्य आपका इलेवन एक्स प्लस वाई बनेगा। और विक्रय मूल्य क्या होता है? क्रय मूल्य प्लस लाभ। क्रय मूल्य क्या होगा? जो पहली वाली चीनी है बारह रुपए प्रति किलोग्राम वाली, उसकी मात्रा है एक्स, बारह एक्स प्लस जो नौ रुपए प्रति किलोग्राम वाली चीनी उसकी मात्रा है वाई, तो कितना हो जाएगा नौ वाई। ये तो हो गया क्रय मूल्य प्लस लाभ। लाभ कितना? एक बटा आठ होना चाहिए, और लाभ तो क्रय मूल्य पर ही होता है, तो लाभ की जगह यहाँ पर इस क्रय मूल्य फिर से लगा दो twelve x plus nine Y. ये भी विक्रय मूल्य, ये भी विक्रय मूल्य, दोनों को हमने बराबर लिख दिया। एक्स और वाई का अनुपात निकाल लेते हैं यहाँ से, तो आठ की गुणा कर दें इसमें से, बारह अट्ठे छियानवे एक्स प्लस बहत्तर वाई प्लस बारह एक्स प्लस नौ वाई। जब इस सबके बटे में आठ आएगा तो ये आठ यहाँ मल्टीप्लाई कर जाएगा, अट्ठासी एक्स प्लस वाई, ठीक है। तो ये छियानवे और बारह कितना हो जाएगा, एक सौ आठ एक्स, एक सौ आठ एक्स प्लस बहत्तर और नौ इक्यासी वाई बराबर अट्ठासी एक्स प्लस अट्ठासी वाई, ये बनेगा। अब इसको इधर अंतर कर दो, अट्ठासी और एक सौ आठ का अंतर बीस एक्स हो जाएगा, बराबर कितना हो जाएगा आपके पास सात वाई। तो एक्स बटे बाई कितना हो जाएगा सात बटा बीस, ठीक, सात बटा बीस, और एक्स अनुपात वाई कितना हो जाएगा सात अनुपात बीस। तो इसके हिसाब से ऑप्शन, ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर यहां से सही बनेगा। अगला प्रश्न, छह कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर्स, क्रमागत विषम संख्याएं दे रखी हैं, तो उनका औसत बताना है। बिल्कुल सिंपल सी ट्रिक लगानी है। ये छह संख्याएं अगर ये सम है, अगर ये इवन है, तो एवरेज क्या होगा? जो बीच की दो टर्म है A B C D E F, तो बीच के कौन है? सी और डी। बीच की टर्म हो जाएंगी C plus D divided by two, ये इसका एवरेज हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आंसर बनेगा। सम संख्याएं अगर ऐसी है तो क्रमागत विषम। अगला प्रश्न, चार सौ रुपए जो है चार सौ इकतालीस बन गए दो वर्षों में, तो क्या अमाउंट यानी कि मिश्रधन मिलेगा? ठीक, हम्म, राशि क्या होगी? हम्म, अगर हमने ब्याज को पांच प्रतिशत बढ़ा दिया गया, चलो भाई देखा जाए इसको, तो एक चीज समझिए, चार सौ रुपए चार सौ इकतालीस बन गए दो वर्षों में। अगर हम ये निकाल लें कि एक वर्ष में कितना अंतर आएगा तो हम आसानी से रेट निकाल सकते हैं। तो जब पहले वाला रेट निकल पाएगा उसके बाद ही हम तो उसमें पांच परसेंट बढ़ा पाएंगे। तो हम क्या कर रहे हैं, ये तो दो वर्ष बाद की कहानी है, हमें दो वर्ष पहले जाना है, दो वर्ष पीछे जाना है, दो वर्ष पीछे जाना है तो इसका वर्गमूल कर दें तो ये कितना हो जाएगा बीस और ये कितना हो जाएगा इक्कीस।
ठीक है, अगर जैसे कई बार ऐसा होता तीन वर्ष बाद ऐसा होता है, तो तीन वर्ष पहले जाएंगे तो क्या करेंगे, घनमूल करेंगे, दो वर्ष पहले जाएंगे तो वर्गमूल करेंगे, डिपेंड करेगा प्रश्न में क्या दे रखा है। तो बीस अगर इक्कीस बन गया तो ब्याज कितना मिला, एक, तो रेट कितना होगा, रेट होगा एक बटा बीस पर मिला हुआ ब्याज गुणा सौ, तो रेट आपका आ जाएगा आपका पांच प्रतिशत। अब क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन ने कहा आप रेट को बढ़ा दिया गया, तो इसको हम आर वन कर लेते हैं पहले वाली कंडीशन में, ठीक है। तो आर, अच्छा ये पहला वाली, पहली स्थिति, आर टू कितना होगा, क्वेश्चन बोल रहा है उसको पांच परसेंट बढ़ाया गया, तो पांच प्लस पांच कितना आ जाएगा, दस प्रतिशत। दस प्रतिशत आपको चक्रवृद्धि ब्याज मिल रहा है और आपको अमाउंट राशि कुल कितनी राशि मिलेगी ये बताना है, ठीक है। और क्या लिखा है, चक्रवृद्धि ब्याज के आधार पर हल करें। तो हमें पता है कंपाउंड इंटरेस्ट चक्रवृद्धि ब्याज दो साल में कैसे मिलेगा, x plus Y plus X Y बटे सौ। वैसे पता होगा कि हम यहाँ पर x और y के स्थान पर दस लगा देंगे, रेट लगाएंगे, ठीक। तो ये क्या होता है, दस प्लस दस प्लस दस गुणा दस बटे सौ, यानी कि ये तो वैसे याद करने वाला मान है, सबको पता होगा इक्कीस परसेंट होता है। तो सौ प्रतिशत आपका मूलधन हो गया और इक्कीस परसेंट आपका ब्याज हो गया, तो आपका मिश्रधन कितना हो जाएगा, एक सौ इक्कीस परसेंट। तो अमाउंट कितना हो जाएगा बच्चों, अमाउंट हो जाएगा one twenty one percent of principal, जितना भी मूलधन है उसी पर तो ब्याज मिलेगा। तो प्रतिशत में डबल जीरो कैंसिल, एक सौ इक्कीस का चार गुना कितना हो जाएगा, चार सौ चौरासी रुपए का कुल राशि मिल जाएगी और ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर यहाँ से बन जाएगा। तो ये हमारे st 50 के क्वेश्चंस थे। Thank you class.